हेलो फ्रेंड्स मैं राहुल कुमार स्वागत हैब सुभी के हमारे यूटीब चैनल पर फ्रेंड्स ये हमारा नंबर ओब जी रोज का सेकेंड वीडियो है अगर पहला पार्ट आप नहीं देखे हैं तो आई बटन पर लिंक मैंने दे दिया है पहले वो पार्ट आप देखेंगे तो फिर ये सेकेंड पार्ट देखेंगे तो समझने में ज्यादा आसान होगा तो फ्रेंड्स हमारे सामने कोष्चन है आएए सॉल्ब करते हैं तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं फैक्टोरियल 777 और इसमें क्या करना है number of ध्यान दिजेगा कि number of zeros find नहीं करना है number of 7 find करना है कि यह जो इसका लिखेंगे जैसे factorial 777 इसे कैसे लिखेंगे factorial 777 तो 1 into 2 into 3 into 4 अब तो multiply करते चल जाएंगे और कहा तक multiply करेंगे 777 तक multiply करेंगे 777 तक multiply करेंगे तो इसमें हमको 1777 तक multiply करेंगे उसमें 7 कितने बार आएगा कितना time 7 हमको मिलेगा यह number of 7 count करना है number of zeros count नहीं करना है तब क्या करेंगे मैंने इसके पहले बाले part वीडियो में आपको अच्छे से समझाया है अच्छे समझाया है कि यहां 2777 है और number of seven हमको find करना की साथ कितना बार आ रहा है उसके लिए क्या करेंगे उसक लिए क्या करेंगे कि यहां लास्ट कितना है 7777 हमको number of seven find करना है तो क्या करेंगे सेवन से डिवाइड करेंगे सेवन से डिवाइड करेंगे तो कितना टाइम से जाएगा 1 1 1 बड़ा नमबर है फिर सेवन से डिवाइड होगा फिर सेवन से डिवाइड होगा अब कितने टाइम से जाएगा 7174 और 5 फिर 7 से जाएगा 7 2 अब देखेंगे अब क्या होगा total number of 7 कितना पताएगा कैसे पता चलेगा यह जो पार्ट है इसको total को add करेंगे यहां देखेंगे 111 111 152 17 add करेंगे 128 128 इसका मतलब यह जो स्रीज है उसमें हम क्या है 7 जो है 128 बार आ रहा है 7 जो है 128 बार आ रहा है तो number of 7 कितना हो गया number of 7 कितना हो गया 128 हो गया जहें इसका answer है next question है हमारे सामने next question हमारे सामने है इसमें ध्यान देने वाली क्या बात है कि इसमें 1 से स्टार्ट नहीं है इस question में 1 से स्टार्ट नहीं है 15 से स्टार्ट है और 15 इंटो 16 इंटो 17 अब टू मल्टिप्लाई करते हैं 100 तक गया है और इसका इसमें हमको number of zeros find करना है 0 कितने बार आएगा सुने कितने बार आएगा यह हमें find करना है number of zeros find करना है और 15 से स्टार्ट है यह ध्यान देना है इससे कैसे solve करेंगे आए देखते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना होगा first step क्या होगा कि 1 से multiply करके फ़ले चेक करेंगे 1 in 2 2 in 2 अगर यह 1 से स्टार्ट होत तो इसका answer कितना होता अब टू लिखेंगे 100 तक और इसे check करेंगे और इसका जो answer आएगा अब 14 तक करेंगे उसको minus कर देंगे तो इसका answer निकलेगा अब क्या करेंगे अब क्या करेंगे 100 तक पहले अगर check करेंगे तो 100 तक में अगर check करेंगे और इससे पहले मैंने बताया था कि number of zeros हमको find करना है तो number of zeros हमको find करना है तो उसके लिए क्या करेंगे कि number of zeros find करने के लिए number of 5 5 कितने बार आया है ये चेक कर लेंगे तो जितना number of 5 आएगा उतना ही number of zeros होगा तो 5 कितने बार आया है इस सीरीज में पस उसे चेक कर लेंगे वही क्या होगा number of zeros का number of zeros बताएगा तो 100 तक है तो इसमें check कर रहे हैं कि 5 कितने बार आया है तो इसको 5 से divide कर रहे हैं और check कर रहे हैं 5 से जब divide करेंगे तो 20 times समझाएगा फिर 5 से divide होगा 5 for the 20 T four आ गया तो यहां देखेंगे किया आया कितना तक में verify कितना टाइंज आया है 24 वार आया हैनगे पांच जो है यह 2 ए Siwa राय sch अब देखेंगे अब देखेंगे हमको तो यहाद पर अदूर IFA से तो पता चल जाएगा कि 15 से 100 तक में कितने बार आया है तो अब देखेंगे next क्या लिखेंगे कि 1 से 14 तक लिखेंगे तो 1 into 2 into 3 into multiply करते चले जाएगे और 14 तक लिखेंगे अब इसमें क्या करना है इसमें भी check करेंगे कि 5 कितने times आया है तो यह तो simple है आप ऐसे भी check कर सकते हैं कि 3, 4, 5 यहां पर 5 आएगा 4 के बाद 5 आएगा और 10 यहां पर आएगा कहीं पर तो 10 आएगा तो उसमें 5 into 2 आजाएगा मतलब यहां एक 5 मिलेगा यहां एक 5 मिलेगा तो 5 कितने बाद आएगा इसमें 2 बाद आएगा वैसे आप अगर check करना होगा formula से तो यहां 14 है तो 14 है तो कैसे check करेंगे तो 14 के लिए कैसे check करेंगे तो यहां 14 है फिर 5 से जब divide करेंगे तो 5 into क्या होगा 5 into 10 आएगा remainder 4 आएगा remainder अब छोड़ दिजे तो यह number of 2 है यह बता रहा है कि इस series में 5 कितने बाद आया 2 बाद आया वैसे आप check करके भी देख लिए 3, 4, 5 एक आएगा और जब 10 मिलेगा तो इस 10 में 5 into 2 10 होगा तो यहां 1 5 मिलेगा तो यहां 1 5, यहां 1 5, 2 5 और वही 2 numbers यहां से पता चल रहा है तो अब क्या करेंगे कि 1 से लेकर 100 तक में 24 बार है 5 और 1 से लेकर के 14 बार में 2 है तो अब क्या करेंगे इस 24 में 2 को minus कर देंगे तो पता चल जाएगा कि 15 से लेकर के 100 तक में कितने बार 5 आ रहा है तो क्या करेंगे 24 आया यहां और 24 में इस 2 को माइनस करेंगे तो आएगा 22 ठीक है अब यह पता चल गया 22 बार मतलब क्या हो रहा है कि 15 से लेकर कि 100 तक में जो गुना किया गया है नेक्स्त कोस्टेन हमारे सामने है जिसमें 35315 से स्टार्ट है और 500 तक मल्टिप्लाई किया गया है 500 तक मल्टिप्लाई किया गया है और इसमें हमको number of zeros find करना है number of zeros find करना है और 315 से start है और 500 तक multiply किया गया है number of zeros हमें find करना है कैसे solve करेंगे just इसके पिछले वाले question में जैसे बताये थे पहले 1 से लेकर के find 500 तक निकालेंगे उसके बाद 314 तक 314 तक minus कर देंगे तो यहां तक इसका हमें पता चल जाएगा आई यह solve करते हैं तो क्या करना होगा वान इंटू टू इंटू इंटू थ्रे इंटू multiply करते चले जाएंगे 500 तक और इसमें हम क्या निकालेंगे कि number of zeros हमें find करने है तो number of zeros find करने के लिए हमको number of five पांच कितनी बार आ रहा है से रिज में उसको चेक करना है तो फाइब चेक करने के लिए फाइब यहाँ पांसो है तो फाइब सीर्ड़ों पॉन Dragons यहां पांस ओ इसको डिभाएट करके चेक रिएगे कि इतना यृकि अटेंस आ रहा है कितना बार मैं जाया यह 100-100 टाइंस में अब फिल दीवाइड होगा 20, 3 divide होगा 4 times अब क्या करेंगे, इसको add करेंगे तो 120 कितना होगा, 124 सबको add करेंगे, 100 plus 20 plus 4 124 इससे क्या पता चल ला है कि एक से लेकर के 500 की बीच में यह जो multiply किया गया है उसमें number of 5, 5 जो है 124 बार आया है 5 जो है 124 बार आया है लेकिन question में तो 315 से start है अब क्या करेंगे, 314 तक 314 तक multiply करके minus कर देंगे, तो आईए देखते हैं अब next क्या लिखेंगे, यहाँ 315 से start है तो 1 into 2 into 3 into 4 multiply कहां तक करेंगे 314 तक करेंगे, क्योंकि यहाँ 315 से start है अब चेक करेंगे कि इसमें 5 कितना टाम्स आ रहा है, तो 314 है इसको 5 से divide करेंगे तो कितना टाम्स में जाएगा 6, 14 हो जाएगा 5, 2, 10, आप करके फिर देखेंगे 12 टाम्स में जाएगा अब reminder आएगा, जैसे 12 टाम्स से जाएगा, तो 60 होगा reminder 2 आएगा, reminder आपको छोड़ देना है फिर 5 से divide करेंगे 5, 2, 10, reminder 2 अचेगा reminder आपको छोड़ देना है अब देखेंगे यहाँ यह जो है, यह total number of 5 से बता रहा है तो यहाँ कितना होगा, add करेंगे 6 यह 7 अब यह हो गया, number of 76 पता चल रहा है, यह क्या पता चल रहा है कि 1 से लेकर के 340 तक में 76 मतलब 5 जो है 76 बार आ रहा है, 76 टाइम्स आ रहा है अब यहाँ 1 से start की थे, 500 तक गया है 124 आया था अब यहाँ 1 से 314 तक 76 आया है, तो अगर इसमें से, इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि 314 के बाद, 315 से 500 के बीच में, कितना नमबर और 5 है, 5 कितने बार आया है तो माइनस करेंगे, माइनस यहाँ करेंगे 124 124 में यह 76 को 46 को माइनस करेंगे माइनस 76 कितना होगा 8 4 तो यह जो नमबर 48 आया यह 48 जो आया, यह बता रहा है कि यहां से ले करके यहां तक में number of 5, 5 जो है 48 बराया है, इसका मतलब number of zeros क्या होगा, number of zeros भी यही होगा, 48 हिस का answer होगा, next question हमारे सामने है, next question हमारे सामने है, 10 into 20 into 30 into 40 multiply करते चले गए हैं, और 1000 तक, 1000 तक multiply किया गया है, और इसमें भी हमको number of zeros, number of zeros ही find करना है, zero कितना times आएगा, zero कितना बार आएगा, यह हमें निकालना है, तो अब इससे कैसा solve करेंगा, आइए देखते हैं, तो friends क्या करेंगी, यह 10 है, 10 है इसको कैसे लिखेंगे, 10 into 1, 20 को कैसे लिखेंगे, 10 into 2, 30 को कैसे लिखेंगे, 10 into 3, 40 को कैसे लिखेंगे, 10 into 4, ऐसा ही करके आगे लिखते चले जाएंगे और ये 100 को कैसे लिखेंगे 10 into 100 अब क्या होगा ये दखिए ये 10 शब में है 10 10 10 सब में है और यहां तक गया है पुरा यहां तक आगे बीच में जितना भी नभरायाइगा शब में होगा 1, 2, 3, 4 करके 100 तक गया है इसका मतलब क्या पता चलना है कि यह 10 जो है कितने बार आया है इसमें 100 बार आया है यह 100 तक है तो 100 बार आया है 100 टाइमस आया है इसका मतलब इस 10 को अगर हम बाहर निकालना चाहेंगे तो कैसे लिखेंगे 10 का power 100 लिखेंगे क्योंकि 100 टाइम्स आया है 100 बार 100 बार है तो 10 का power 100 लिखेंगे अब क्या बचेगा अब क्या बचेगा यहाँ 1 into 2 into 3 into 4 यह up to multiply करते चले जाएंगे up to multiply करते चले जाएंगे कितना times 100 times अब इसमें निकालेंगे यह जो है पहले वाले series की तरह हो गया पहले इसके जो question मैंने बताया था same type हो गया अब इसमें निकालना है कि इसमें number of 5 कितने बार है 5 कितने बार आएगा 100 तक में यह हमको निकालना है तो आपको पता है मैंने बताया कि क्या 100 में यहां तक है पांच के बारे में निकालना है तो क्या करेंगे 5 कि हमको जानցकायर लेना है तो 5 से डिवाइड करेंगे 20 times में जाएगा फिर 5 से डिवाइड होगा 4 times में जाएगा तो ये जो आया इसे एड करेंगे 20 plus 4 कितना होगा 24 मतलब ये पता चल रहा है ये पता चल रहा है कि 1 से लेकर कि 100 की बीच में ये जो मल्टिप्राइज चरी जाया इसमें कितना है 5 जो है 5 जो है 24 बार आ रहा है 24 बार आ रहा है अब यहां देखेंगे अगर हमको इसमें number of zeros निकालना हो अगर यहां से यहां तक में number of zeros निकालना हो कि 0 कितना बराएगा तो पांच जितने बर आएगा उतना ही 0 होगा क्योंकि 2 तो maximum times है 2 इसमें भी है, 2 इसमें भी है, 6 में भी आएगा, 8 में भी आएगा, 10 में भी आएगा, 12, 14 number of 2 जो है, 2 का संख्या बहुत जादा होगा तो 5 कितने बर आए, 24 आए, तो 5 into 2 का combination set बनेगा 0 का formation होगा, 0 का formation होगा, तो 5 कितने बर आया इसमें, 24 बर आया इसका मतलब number of zeros क्या होगा, number of zeros क्या होगा, 24 होगा तो इसमें number of zeros यहाँ 24 निकला, और इसमें number of zeros देखेंगे, 100 आया 10 का power 100 है, power में 100 है, इसका मतलब यह zeros कितना है, 100 बार है तो यहाँ 100 है और यहाँ से 24 है इसका मतलब टोटल कितना होगा टोटल होगा 100 पलस 24 और यही क्या होगा टोटल होगा इसका इस सीरीज का टोटल होगा 124 नमबर ओफ जिरो यही 124 इसका एंसर है next question है हमारे सामने next question है हमारे सामने 10 प्लस 100 प्लस 1000 एडिशन करते चले गए है और यहाँ तक add है इसमें आप ध्यान देने वादी बात क्या है कि पहले वाले question में सब में multiply का sign दाता था लेकिन इसमें addition का sign है प्लस प्लस का sign है सब में अब इसमें भी क्या कर ना है number of zeros find करना है जो सबसे छोटा number होगा, जो सबसे छोटा सम्क्या होगा, वो उठा लेना है, और उसमें जो number of zeros आएगा, वही उसका answer होगा, इसमें क्या answer होगा, ये देखें, सबसे छोड़ा क्या है, टेन मिलेगा, बागी दिद्ध हंडिट, फॉजर ने बड़ा है इसे, टेन सबसे छोट तो 10 आप उठाले चेट 10 नमबर ले लिए और इसमें जो नमबर ओब 0 क्या है वन है तो यही पूरा सिरीज का क्या आप जाएगा एंसर हो जाएगा जैसे एक्जामपल के तौर पर अगर ले ले मान के चलिए यह सिरीज अगर इत्मा ही दुरतक होता यह जो है यहीं तक रहता तो कैसे लिखतें, 1000 पलस 100 एड़ करतें यहां 100 फिर पलस 10 एड़ करतें अब यहां कितना आता आप खुद ही देख लिजिए यहाँ 0, यहाँ 1, यहाँ 1, फिर यहाँ 1, इसका मतलब क्या है, अब यहाँ देखे, अगर यह question यहीं तक रहता, अगर यह question यहीं तक रहता, और हमसे पूछा जाता कि number of zeros बताईए, तो सब को add करने पार कितना है, number of zeros, 0 आया, अगर यह question 100 तक भी होता, तो भी दुनों को add कर बते चले जाएगा, और number of zeros क्या होगा, 1 ही होगा, मतलब यह जो series है, 10 से ले करके, यहाँ तक इसमें number of zeros क्या होगा, 1 होगा, सुनी की संख्या क्या होगा, 1 होगा, next question हमारे सामने है, next question हमारे सामने, आप देख रहे हैं, यहां 100 से start है, और इसमें भी क्या है, प्लस प्लस क sign है, और यहां तक सबको add करने पर, हमें भी क्या निकालना है, यहां भी number of zeros निकालना है, सुनी की संख्या निकालना है, तो इससे पहले बाले question में, जैसे कि हम बताया है, क्या देखना है, जो सबसे छोटा number होगा, जैसे यहां क्या है, 100 है, सबसे यह थो 1000 1000 वढ़ते जाएगा बड़ा होते जाएगा तो 100 सब से छोता है तो बस ही हमड़ेड आपउठा लो और यहीं से चेक करो किस्में सt कितना है Verd Ар तो इसका एंसर क्या हो जाएगा तू हो तो कितना नमबर of zeros मित्ता है यह 0, यह 0, यहां 1, यहां 1 अब यह ए सिरीज बस यहीं तक रहता तो भी नमबर of zeros आया अब इसके आगे भी add होते जाएगा तो क्या होगा जब आगे भी add करेंगे आगे भी add करेंगे तो यह 111 जो 11 यह बढ़ते चले जाएगा और number of zeros किया मिलेगा हमीशा two ही मिलेगा इसलिए जहाँ STIV इसले जहाँ palette दिख रहा है तोसमें क्या करना है सबसे छोटा नंć इसमें number of zeros कितना है तो number of zeros किया होगा और यही किया है answer होगा के आएट्स में सामने है next question हमारे सामने है इसमें जिसमें 100 का factorial plus 200 का factorial है और इसमें भी क्या है क्या है number of zeros ही find करना है सुनी के संख्या ही निकालना है तो इसे पहले वाले question में चैसे मैंने बताया कि क्या करना है जहां आपको plus का sign दिख रहा है addition दिख रहा है उसमें आपको क्या करना है सबसे छोटा number मिल रहा है बस उसे ही उठाना है और उसमें से जो number of zeros find होगा वही पूरा series का क्या होगा number of zeros होगा तो इसमें देखेंगे क्या है 100 factorial है तो इसे हम लेना ही नहीं है 200 factorial से मतलब है नहीं है बस इसी को calculate करेंगे और जो इसका number of zeros आगा यहीं पूरा question का पूरा series का number of zeros होगा तो 100 factorial का देखेंगे 100 factorial का 100 factorial तो अब जैसे देखेंगे कि यह 100 है तो 100 को कैसे लिखेंगे 100 factorial है इसको कैसे लिखेंगे 1 into 2 into 3 into 4 into multiply करते से ले जाएंगे और कहां तक multiply करेंगे 100 तक multiply करेंगे और 100 तक multiply करेंगे तो यहां तो सब में multiplyumba universally आया तो अब निकालना क्या है कि इसमें इस सीरीज में अगर number of zeros निकालना है सुने कि संख्या निकालना है तो हमें यह चेक करना है कि यहां तक में 5 कितने बार आया 5 कितना time साय ये चेक करना है तो उसके लिए फिर क्या करेंगे यह 20 प्लस 4 क्या हो गया, 24 हो गया, 24, मतलब यह पता चल रहा है कि 1 से लेकर के 100 जो multiply हुआ है, इसमें क्या है, यह मतलब factorial 100 में, जो 5 है, 5 कितना बारा है, 24 बारा है, 5 कितना बारा है, 24 बारा है, इसका मतलब यहां से यहां तक में number of zeros क्या होगा, number of zeros क्या होगा, 24 होगा, और इसमे 100 factorial में number of zeros 24 होगा इसका मतलब ये पूरा series में number of zeros कितना होगा 24 ही होगा और यही 24 answer है इस question हमारे सामने है 3 का power 123 3-3 का power 1 है 22 3 का power 121 ये bracket में है फिर यहां 2 का power है और इसमें भी क्या करना है इस question में भी क्या करना है number of zeros ही find करना है सुने की संख्याय निकालना है क्या से solve करते हैं आईए देखते हैं तो अब इसमें करना क्या है देखेंगे कि इसमें 3 का power 121 सम्में है तो ये बाहर निकालेंगे और 2 का power 119 सम्में आएगा तो इसको भी क्या करेंगे बाहर निकालेंगे तो आईए करते हैं माइनस इसमें क्या बचेगा? 1. अब यहां से निकालेंगे 2 का पावर 119, 2 का पावर 119, जब बाहर आएगा तो यहां कितना आएगा? 2 का पावर 2, माइनस इसमें कितना बचेगा? 2 का पावर 1, माइनस इसमें क्या बचेगा? 1. अब इसे असाने से कलकुलेट कर सकते हैं, 3 minus 3 और minus 1 क्या होगा minus 4 2 का पावर 119 ब्रैकेट में 2 का स्क्वाइर है क्या होगा 4 minus ये कितना होगा 3 minus 2 minus 1 minus 3 अब यहाँ देखेंगे 3 का पावर 121 9 minus 9 minus 4 क्या होगा 5 अब यहाँ है 2 का पावर 119 4-3 क्या होगा, 1, अब देखेंगे कि इसमें 5 कितने बार आया है, नमबर ओफ 5 कितना है, 5 कितना बार आया है, तो आप यहां देख सकते हैं, कि यहां जो है, 3 का पावर 1, 21, यहां 5 है, और 5 तो कहीं है यह नहीं, तो जितने बार 5 आया, उतना ही नमबर ओफ क्या होता है, 0s हो होगा number of zeros क्या होगा यह one ही होगा इसमें पूरे सीरीज में सुनने कितना मिलेगा जीरो कितना मिलेगा एक बार ही मिलेगा इसमें क्या होगा number of zeros कितना निकलेगा one होगा answer number of zeros one होगा तो friends यह हमारा last question था यह हमारा last question था और उमीद करता हूं कि आज का सेशन आपको बहत पसंद आया होगा फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा लाइक सब्सक्राइब और सेर कीजिएगा थैंक यू